देश में वैक्सीनेशन की रफ्तार पर PM Modi ने क्या कहा है? केजरीवाल सरकार को सुप्रीम कोर्ट से क्या झटका लगा है? बंगाल में लॉकडाउन की पाबंदियां फिर से क्यों बढ़ा दी गई हैं? महामारी से जुड़ी तमाम बड़ी खबरें इस वक्त की कौन सी है? टॉप 9 कोरोना से युद्ध में आप देखिए।
देश में वैक्सीनेशन कार्यक्रम रफ्तार को लेकर PM Modi ने एक ट्वीट किया। उन्होंने लिखा, भारत का टीकाकरण अभियान गति पकड़ रहा है, इसमें जुटने वाले सभी लोगों को बधाई। हमारी प्राथमिकता सभी के लिए वैक्सीन और मुफ्त वैक्सीन को लेकर है। सुप्रीम कोर्ट से दिल्ली की केजरीवाल सरकार को झटका लगा है। दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगाने से इनकार कर दिया। इसमें प्राइवेट स्कूल के छात्रों से वार्षिक और विकास शुल्क नहीं लेने का निर्देश दिया गया था। पश्चिम बंगाल में लॉकडाउन की पाबंदियों को 15 जुलाई तक बढ़ा दिया गया है। सीएम ममता बनर्जी ने खुद इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि कुछ शर्तों के साथ सैलून, ब्यूटी पार्लर और जिम खोलने की इजाजत दे दी गई है।
मध्य प्रदेश में अभी 1 जुलाई से स्कूल नहीं खुलेंगे। बच्चों को कोरोना की संभावित तीसरी लहर से बचाने के लिए ये फैसला किया गया। अधिकारी और एक्सपर्ट से चर्चा की जाएगी। सभी से सलाह करने के बाद ही प्रदेश में स्कूल खोलने का फैसला लिया जाएगा। मध्य प्रदेश में सरकार दूसरी डोज लगवाने के लिए तेजी लाएगी। सीएम शिवराज ने कहा कि फ्रंटलाइन वर्कर जिनकी दूसरी डोज बाकी है वो प्राथमिकता से दूसरी डोज लें। सीएम शिवराज ने कोरोना के साथ साथ बच्चों के 14 प्रकार के वैक्सीनेशन के लिए भी प्रतिबद्धता जताई। नोएडा में वैक्सीनेशन के लिए लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सेक्टर 30 में 2 वैक्सीनेशन सेंटर हैं, लेकिन दोनों पर वैक्सीन न होने के चलते लोग परेशान दिखाई दिए। लोग घंटों खड़े रहने को मजबूर हैं, लेकिन कोई कुछ बताने को तैयार नहीं।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।